अस्सलाम वालेकुम welcome back to Zaika apne kitchen ka। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्चे चावल की ऐसी मज़ेदार डिलीशियस और नई रेसिपी जिसको देखने के बाद आप इसे तुरंत बनाना चाहेंगे और घर की बेसिक चीज़ों से बनकर तैयार होती है, बाज़ार से कुछ भी नहीं लाना होता है। पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप चावल। यहाँ पर हम चावलों को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको अच्छे तरीके से धो लेंगे ताकि इसकी जो कचरा वगैरह है ना, डस्ट वगैरह वो सब निकल जाए। यहाँ पर हमें चावलों को अच्छे से धो लेना है। तो लीजिए, हमने चावलों को यहाँ पर अच्छे से धो लिया है। चावलों को स्टेनर की मदद से छान लेते हैं। यहाँ पर मैंने स्टेनर की मदद से चावलों को छान लिया है और इसका पानी है वो सब निकल गया है। तो अब हम इसको क्या करेंगे ना, एक कपड़ा लेकर उस पर इसको फैला लेंगे। आप चाहें तो कोई टॉवल भी ले सकते हैं ताकि ये अच्छे से सूख जाए। यहाँ पर मैंने इसको 20 मिनट के लिए फैलाया है। यहाँ आप देख सकते हैं चावल हमारे बहुत ही अच्छे से सूख जाएंगे। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मसला है, जो इसका पानी है वो सब निकल जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं चावल हमारे यहाँ पर सूख चुके हैं और चावलों को मैंने यहाँ पर पैन में डाल दिया है और इसको लगातार चलाते हुए हम अच्छे से भूनेंगे ताकि हमारे जो चावल है बहुत अच्छे से भुन जाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको लगातार हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको हमें भूनना है ताकि जो हमारे चावलों का कच्चापन है वो निकल जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे चावल का कलर जो है ना वो हल्का सा ब्राउन हो चुका है और ये बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। तो चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं चावल हमारे ठंडे हो चुके हैं, बहुत अच्छे से भुन गए हैं। मिक्सी के जार में हम इसको डाल देंगे और इसका एक बारीक पाउडर बनाएंगे। यहाँ पर हमने ली है दो छोटी इलायची और इसको इसमें हम डाल देंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बारीक महीन पाउडर बनकर तैयार हुआ है और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अगर आपके पास इलायची नहीं है तो आप इलायची का पाउडर ले सकते हैं और इसको हमने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। यहाँ पर हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ पर अब हम ले लेंगे एक चम्मच घी और इसको हम यहाँ पर आधा आधा कर कर डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच इसमें घी डाला है और इसको यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है। आप यकीन नहीं मानेंगे, बिल्कुल मिल्क पाउडर लग रहा है, लेकिन ये चावल का आटा है। और जो हमारा बाकी का घी बचा था वो भी हम इसमें डालकर अच्छी तरीके से इसमें मिला लेंगे। हाथों से इसको रगड़ लेंगे ताकि जो हमारा घी है वो चावल के आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। गैस पर रख ली है मैंने एक कढ़ाई और यहाँ पर हम डाल देते हैं डेढ़ कप चीनी। जिस कप से हमने एक कप चावल लिए थे उसी कप से हमने यहाँ पर डेढ़ कप चीनी ली है। और यहाँ पर हम चीनी में डाल देंगे एक कप पानी, यानी कि जो क-, जो कप से हमने डेढ़ कप चीनी ली है उसी कप से हमने एक कप पानी लिया है और उसको अच्छे से यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू लो ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं करना है, वरना हमारी जो चीनी है वो जल जाएगी। तो यहाँ पर मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। चीनी हमारे यहाँ पर बिल्कुल डिज़ोल्व हो चुकी है। तो यहाँ पर हमने सिर्फ इसको एक मिनट तक पकाया है और गैस की फ्लेम को हम कर देते हैं लो। और यहाँ पर जो हमने चावल का आटा लिया था ना उसको हम यहाँ पर डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें एक भी लम्स ना पड़े, क्योंकि अगर आपने इसको अच्छे से नहीं मिलाया तो इसमें लम्स पड़ सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे ना, फ्लेवर के लिए यहाँ पर हम डाल देंगे आधा कप मिल्क पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इससे क्या है ना, इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। यहाँ पर हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे ताकि जब तक हमारी थिक नहीं हो जाए हम इसको पकाते रहेंगे। और गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक दूसरे में चावल का आटा और मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो इसको हम बिल्कुल थिक होने तक पकाएंगे। इसको हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे और ये बिल्कुल थिक हो जाएगा। तो गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है और लो फ्लेम पर हमें इसको लगातार चलाते हुए पकाना है ताकि ये बिल्कुल मावे जैसा चिकना हो जाएगा। पकाते पकाते हमें यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं और इसकी कंसिस्टेंसी है ना बिल्कुल मावे की तरह लग रही है। तो आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा स्मूथ बना हुआ है। इसको मैंने सिर्फ लो फ्लेम पर पकाया है। इसको अच्छे से हमें धीमी आंच पर पका लेना है और गैस को हम कर देते हैं अब ऑफ, क्योंकि ये हमारा ठंडा होता चला जाएगा तो ये बिल्कुल गाढ़ा पड़ जाएगा। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट सेट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। इसको मैंने सिर्फ दो मिनट के लिए छोड़ देना है। तो आप देख लीजिए दो मिनट के बाद ही बिल्कुल परफेक्ट सेट हो चुका है। हमने ले ली है एक प्लेट और प्लेट में हम यहाँ पर इसको तीन हिस्सों में निकाल लेंगे, यानी कि तीन भागों में हम इसको बांट लेंगे। और इसको बांटने के बाद हमें इसको सिर्फ इतना ही सेट करना है ताकि हमारी जो रेसिपी है बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको तीन हिस्सों में बांट लिया है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर मैंने लिया है ग्रीन फूड कलर, वो हम इसमें डाल देंगे एक चुटकी। और यहाँ पर मैंने लिया है रेड और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। रेड को रेड में मिक्स करना है और ग्रीन को ग्रीन में मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम एक हिस्से को ऐसे ही छोड़ देंगे। यहाँ पर हमने ले लिया है बटर पेपर। बटर पेपर के ऊपर हमने ऑयल लगा लिया है। ऑयल को अच्छे से लगाने के बाद जो हमने रेड कलर का मिक्सचर बनाया था ना, जिसमें रेड फूड कलर मिलाया था, वो हम इसको फैला लेंगे। यहाँ पर हमने इसको हाथों की मदद से फैला लिया है और इसको हमने अच्छे से फैलाया है। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे जो हमने वाइट कलर का मिक्सचर लिया था ना, छोड़ दिया था, उसको हम यहाँ पर अच्छे से फैला लेंगे। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पर भी हाथों की मदद से अच्छे से फैला लिया है। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छे से फैल चुका है। तो यहाँ पर अब हम जो हमने ग्रीन कलर बनाया था वो भी हम ले लेंगे और ग्रीन कलर को हम इसके ऊपर अच्छे से फुल प्लेस में फैला देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसकी हेल्प से भी हाथों की मदद से, आप जिस चीज़ की मदद से चाहें उससे फैला सकते हैं। तो लीजिए, और यहाँ पर मैं थोड़ा सा नारियल का बुरादा डाल दूंगी ताकि इससे जो है ना लुक बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और अच्छा लगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारी रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसको कट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने इसको सिर्फ आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था। आप चाहें तो इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए कितनी डिलीशियस कलरफुल हमारी तीन कलर की फ्लेवर वाली बिल्कुल हलवाई जैसी कच्चे चावल की मिठाई बनकर तैयार हो गई है। ये फ्रेंड जो मिठाई होती है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसमें ना तो बिल्कुल कच्चापन रहता है और बिल्कुल नए फ्लेवर की मिठाई। कोई भी बिलीव नहीं करेगा कि ये मिठाई आपने कच्चे चावल से बनाकर तैयार की है। एकदम मावेदार टेक्सचर के मुंह में घुल जाने वाली सुपर सॉफ्ट मिठाई बनकर तैयार होती है। बच्चे बड़े और सभी को ये देखने में बहुत ही ज़्यादा कलरफुल और अट्रैक्टिव लगेगी। कोई भी खुद को इसे खाने से नहीं रोक पाएगा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।